हेलो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके भी बाल इसी तरह से लंबे, काले, घने और मजबूत हो जाएं तो इस video को पूरा देखें, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो आपके बालों से रिलेटेड सारी परेशानी को दूर कर सकती है। जी हाँ, इस अकेली रेमेडी से आप अपनी बालों की सारी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम आप आजकल फेस कर रहे हैं। तो आइए रेमेडी बनाने से पहले ये देख लेते हैं कि ये आपकी कौन-कौन सी परेशानियों को दूर कर सकता है इस अकेली रेमेडी का इस्तेमाल करने से। इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए मैंने यहाँ पे बहुत ही पावरफुल चीज़ों का इस्तेमाल किया है। ये इतनी पावरफुल है कि ये आपके गंजे सर में भी बाल उगा सकती हैं। तो इस रेमेडी को आपने ज़रूर ट्राई करना है अपने लिए। मैंने खुद अपने बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है और साथ ही साथ मैंने अपनी बालों की डेंसिटी को भी इंक्रीज़ किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आइए पहले ये देख लेते हैं इस रेमेडी के इस्तेमाल से आप अपने बालों की कौन-कौन सी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपको बहुत सारा हेयर फॉल हो रहा है तो ये आपका हेयर फॉल कंट्रोल करने में आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आपके जो बाल हैं काफ़ी पतले, कमज़ोर हैं और उनमें शाइन नहीं है तो ये उसको अचीव करने में आपको बहुत हेल्प करेगा। यानी इसका इस्तेमाल करने के बाद आप अपने बालों की डेंसिटी को इंक्रीज़ कर पाएंगे। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ रहते हैं तो इसका इस्तेमाल करने के बाद आपके जो बाल हैं काफ़ी सिल्की, स्मूथ और शाइनी हो सकते हैं। अगर आपको आजकल डैंड्रफ का इशू रह रहा है तो भी ये इसको क्योर करने में बहुत हेल्प करेगा। यानी अगर आपके स्कैल्प में बहुत सारा इचीनेस है, यानी खुजली हो रही है, तो ये उसको भी आपको क्योर करने में हेल्प करेगा। ऐसी ही बालों से रिलेटेड बहुत सारी परेशानी को ये हेयर मास्क अकेले सॉल्व कर सकता है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे प्रिपेयर करना है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको video अच्छा लगता है तो प्लीज़ video को भी ज़रूर लाइक करें और video को एंड तक ज़रूर देखें। जैसा बताया जा रहा है, दिखाया जा रहा है, same चीज़ों को अगर आप वैसे ही follow करेंगे तो आपको बहुत अच्छे result मिलेंगे, क्योंकि मैंने खुद इसका इस्तेमाल करके बहुत अच्छे जो result हैं अचीव किए हैं, तो आपको भी डेफिनेटली मिलेंगे। तो आइए अब इस हेयर मास्क को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहले चीज़ लेंगे वो है मेथी दाना। मेथी दाना बहुत ही powerful होता है। ये आपके बालों को तेज़ी से लंबा, घना, मोटा करने में हेल्प करता है। अगर आपको डैंड्रफ हो रहा है तो ये डैंड्रफ को क्योर करने में हेल्प करेगा। अगर आपके स्कैल्प में खुजली है तो इसको भी ये सही करने में आपकी बहुत हेल्प करेगा। तो यहाँ पर आपने अपनी बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग मेथी दाना लेना है। मैंने यहाँ पे दो से ढाई चम्मच मेथी दाना लिया है और उसको आप पूरे रात भर भीगने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा मेथी दाना है वो पूरा भीग चुका है रात भर और वो कुछ इस तरह से हो जाएगा। आप यहाँ पर इस मेथी दाना पानी को हेयर टोनर की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेथी दाना पानी आपके बालों का जो झड़ना है उसको कम करने में बहुत हेल्प करेगा। उसके बाद यहाँ पर जो दूसरी चीज़ हम लेने वाले हैं वो है Aloevera. देखिए Aloevera आपके बालों को सिल्की, स्मूथ और शाइनी करने में हेल्प करता है। Aloevera आपके बालों को काफ़ी अच्छे से ग्रो करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पर आपने एक Aloevera लेना है, उसे धोना है अच्छे से। उसके बाद यहाँ पर आप इसको स्लाइस करके यहाँ पर ले लेंगे, चॉप करके। उसके बाद जो तीसरी चीज़ हम लेने वाले हैं वो है आपकी कड़ी पत्ता, यानी curry Leaves. देखिए ये इतने पोटेंट होते हैं कि ये आपका हेयर फॉल एक दिन के अंदर भी स्टॉप कर सकते हैं।
अगर आपको बहुत सारा हेयर फॉल हो रहा है तो सुबह खाली पेट आप कड़ी पत्ता खाना स्टार्ट कर दीजिए, ये आपके हेयर फॉल को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर देगा। तो मैंने यहाँ पर मुट्ठी भर के करीब फ्रेश Curry Leaves लिए हैं, आप भी यहाँ पर इसी तरह से Curry Leaves लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो मैं लेने वाली हूँ वो सबसे powerful है, ये आपके बालों की डेंसिटी को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देगा, वो है अनियन। यहाँ पर मैंने शैलेट्स लिए हैं, दो से तीन शैलेट्स अच्छे से चॉप कर लीजिए। अगर आपके पास शैलेट्स यानी छोटे वाले प्याज नहीं हैं तो इसकी जगह आप मीडियम साइज़ के अनियन भी ले सकते हैं, रेड और पर्पल वाले। अब इस हेयर मास्क को आपने एक ब्लेंडिंग जार में ले लेना है और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। देखिए इसको अच्छे से आपने पीसना है, वरना जो मेथी दाना है उसके जो ग्रेन्यूल्स है काफ़ी मोटे मोटे रह जाएंगे और जब आप हेयर मास्क का एप्लीकेशन करेंगे तो वो आपके बालों में चिपक सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा हेयर मास्क है वो अच्छे से पिस चुका है। आप चाहें तो इसको कॉटन की हेल्प से छान सकते हैं या स्ट्रेनर की हेल्प से, या अगर आप बिना छाने भी लगाने में कंफर्टेबल हैं तो आप बिना छाने भी इसको लगा सकते हैं। इस हेयर मास्क को आपने एक से दो घंटा अपने बालों में लगा के रखना है और उसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए शैम्पू से। इस हेयर मास्क का एप्लीकेशन आपने हफ्ते में एक बार करना है, इससे ज़्यादा बार ना करें क्योंकि ये ओवरडोज हो सकता है प्रोटीन का आपके बालों के लिए। मैंने यहाँ पर इसका एप्लीकेशन करा है, आप देख सकते हैं कि मेरे जो बाल है कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं। इसका इस्तेमाल करने के बाद आपके बालों में जो शाइन है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी और साथ ही साथ बालों की डेंसिटी भी मैंने इंक्रीज़ की है इसका इस्तेमाल करने के बाद। तो इस हेयर मास्क को अपने लिए ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत अच्छे result देगा। और अगर आपको मेरा video अच्छा लगा तो प्लीज़ video को ज़रूर लाइक करें। अगर आपने अभी भी मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ देखने के लिए। तब तक के लिए बाय एंड THANK YOU.